जैसा सबको पता है कि मनोज तिवारी जी, जब आपके नेता लोग सिग्नेचर ब्रिज का उद्घाटन कर रहे थे, उस समय स्टेज पे चढ़ने की कोशिश करते हुए उनको स्टेज से धक्का दिया गया नीचे। लेकिन आपके लोगों का कहना है कि मनोज तिवारी प्रोग्राम में खलल डालने आए थे, जबकि मनोज तिवारी का कहना है कि वो इस दिल्ली के चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनको बुलाया जाना चाहिए था स्टेज पे, मान आदर किया जाना चाहिए था। ऐसा ही मामला जब पहले एक पुल बना था आईटीओ पे, उस पर बीजेपी ने ही पूरा क्रेडिट लिया था और आपकी पार्टी के पीडब्ल्यूडी ने वो पुल बनाया था। जब जब इलेक्शन नज़दीक आते हैं, इस तरह की बातें दिल्ली वालों को देखने को मिलेंगी। लेकिन दिल्ली वालों को ये देखना है कि कौन आदमी काम कर रहा है और कौन आदमी अड़चन डाल रहा है। यहाँ ये बताने लायक है कि दिल्ली में जो पुल है, ये चौदह काफ़ी से बता दें कि ये पुल काफ़ी समय से शीला सरकार के समय से ही अटका हुआ था और इसको कोई भी बजट नहीं दे पा रहा था बार बार बजट बढ़ रहा था। आप सरकार ने काफ़ी कोशिश करके इस ब्रिज को अपने समय से पहले बनाने की कोशिश की और बना भी लिया। जो एक चीज़ और बड़ी दिलचस्प है यहाँ बताना कि हम एक सिग्नेचर ब्रिज के लिए दिल्ली में इतने साल लगे और इतना बवाल कर रहे हैं। एक बुलेट ट्रेन के लिए इंडिया में इतना राजनीति हो रही है। मैं अभी पीछे जापान गया था, वहाँ पर एक शहर में ही एक नदी के ऊपर पांच पांच सिग्नेचर ब्रिज मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। और कितनी बुलेट ट्रेन, आठ आठ बुलेट ट्रेन एक ही स्टेशन से चलती हैं हर पाँच मिनट में, दो मिनट में। और मेट्रो स्टेशन में कम से कम चौंसठ चौंसठ मेट्रो ट्रेन्स एक ही समय में चलती हैं। तरक्की करने के लिए जापान या डेवलपमेंट देशों के मुकाबले पचास साल से ऊपर लगेंगे। पैसा है, राजनीति है, विकास में इससे विकास होना चाहिए देश में, और विकास में ये सब चीज़ें बाधक बन रही हैं। मेट्रो न्यूज़ दिल्ली से उमेश सिंगला, धन्यवाद।